एक बार की बात हैं, एक हरे भरे जंगल में एक चालाक लोमडी और एक चतुर कोवा रहते थे एक धूप वाले दिन कोवे को स्वादिष्ट पनीर का टुकडा मिला और वह एक साखा पर बैठ गया पनीर की सुगंद ने लोमडी का धान अकरसित किया और उसने कोवे को धोखा देने का फैसला किया लोमडी ने कोवे की सुन्दर आवाज की परसंसा की और एक गाना गाने का अनुरत किया खुश ओकर कोवे ने गाने के लिए अपनी चोज खोली जैसे ही ऐसा हुआ पनीर उसकी चोस से गिर गया और लॉमडी ने तेजी से उसे पकड़ लिया और निगल गया कोई को ऐसास हुआ कि लॉमडी की चापलूसी से उसे मुर्क बनाया गया है कहानी हमें यह सीख देती है कि चापलुसी और खोकली परसंसा गल्ट निरिणों का कारण बन सकती है सतरक रहना महत पूरण हैं और दूसरों के मीठे सब्दों से अपने निरिणे को दूमिल नय होने दे इसके अतेरे कहानी बहुत अधिक भरोसे मंद और भूला होने के खिलाफ चेतावनी देती है क्योंकि अन्य लोग हमारी कमजोरियों का फायदा उठा सकते हैं